नमस्कार दोस्तों, एजुकेशनल चैनल सेनिक जुहनजुनों में डॉक्टर मुकेश समून्ड आपका हार्दिक स्वागत करता है, जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, उनसे निवेदन हैं, कि सरो पर्थम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वो बेल आइकोन के बटन को ओन कर लीजिए, ताकि अपलोड नए वीडियो का नोटिफिक्शन से पता चलता रहे हैं, नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से, पर्तिवगी प्रिक्षाव में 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 अध्याई कलेंडर प्रिक्षन से समंधित पर्षनों पर चर्चा क करेंगे, हल करने के लिए सबसे पहले देखे, मैं बात करता हूँ, पूरे एक वर्स की, फिर वर्स से नीचे और चलते हैं, तो महिनों की बात करता हूँ, महिनों में दिनों की बात करेंगे, लेकिन जब मैं दिनों की बात करूँगा, तो इस चेप्टर के अंदर, इस अध साथ से भाग देंगे तीन दिन सेश बच गया आपके पास में मैंने का पंदरा दिन पंदरा में साथ से भाग दिया सादू निचाउदा एक दिन सेश बच गया मैंने खा तीस तीन तीस का मतलब साथ चोक टाइस दो दिन सेश बच गये यह तीस तीन है तो मत्र दो दिन काउं एक साधारन वर्ष की, साधारन वर्ष वह वर्ष जिसमें फर्वरी 28 का होगा और पूरे वर्ष में 365 दिन होगे लेकिन किस वर्ष में 366 दिन होगे, मतलब कौन सा वर्ष जिसमें फर्वरी 29 का होगा ये क्या मालूम चलेगा उसके लिए देखिए आप लीप वर्ष वह वर्ष होता है जिस वर्ष के अंदर चार का पूरा-पूरा भाग चला जाए या वह सताब्दी जिसमें 400 का पूरा-पूरा भाग चला जाए पूरा-पूरा भाग जा रहा है और चार का भाग देने का एक नियम है कि जो संख्या आपको दे रखी है उसके लाष्ट के जो दाई के जो अंख है उनके अदर चार का भाग दे चार का पूरा-पूरा जाता है तो वो भाज्य होगी अनिथा नहीं मैंने का उनिस सो अठाण में अठाण में के अंदर चार का भाग नहीं जा रहा तो ये लीप वर्स नहीं है मैंने का सतापदी पंदरा सो पंदरा सो में मैंने चार सो का भाग दिया भाग नहीं जा रहा लीप वर्स नहीं है 600 के अंदर 400 का भाग दिया पूरा पूरा भाग जा रहा है इसका इसली यह वर्से लीप वर्स है तो लीप वर्स वह वर्स जिसमें 4 का पूरा पूरा भाग चला जै या वह सतारबत डेखें अब आप मैं बात करता हूं сाधान वर्स की जिसमें 365 दिन है तो साथ तो पंजे पैंटीस एक बच गया पंदरा होगे साधुनी चाउदा तो यह तो बावन सप्ता तो पूरे होगे और एक दिन स्यस बच गया एक दिन जो स्यस बचा है तो जितने सप्ता होंगे उसको आप नेड़ेट कर देंगे तो आज के बाद कोई भी आपसे कहें कि एक साधान वर्स में कितने दिन होते हैं तो आप कहेंगे मत्र एक दिन होता है साधान वर्स में और एक दिन का मतलब यह वर्स जिस दिन से प्रारम होगा उसी दिन समाप्त होता है यह सेम डे क्लोज होगा यह, सेम डे क्लोज, for example, एक जन्वरी का सोंवार है, यह समाप्थ होगा वर्स 31 दिसमर को, तो उसको भी सोंवार होगा, जिस दिन से प्रारब हो रहा है, उसी दिन समाप्थ हो रहा है, तो यह वर्स जिस दिन से प्रारब हो रहा है, सोंवार से प्रारब ह तो यह जो सोंवार का जो दिन है यह तो पूरे वर्ष के अंदर 53 बार आएगा एक जनुरी का जो वार है जो सोंवार है वो पूरे वर्ष के अंदर 53 बार आएगा और 6 जो 6 दिन जो है वो पूरे वर्ष में बाउन बाउन बार आएगा बात करता हूँ है लीप वर्स में 366 दिन या वह वर्स जिसपे फरवरी में 29 दिन हैं हर आने वाला चोथा साल हर आने वाली 400 साल किते दिन की होगी देखें आप 366 दिन साथ से भाग दिया इसी परकार से सप्ता को नेड़ेट कर दिया मैंने तो आपके बास में लीफ वर्स के लिए आये मात्र दो दिन का होता है जहाँ पर भी लीफ वर्स की बात होएगी तो पूरे वर्स के आप दो दिन काउंट करेंगे इस दो दिन का बतलब ये वर्स जिस दिन से परारम होगा उसके एक दिन बाद समाप्त होगा नेक्स टे क्लोज होगा फॉर एकजम्पल मैंने गा एक जनवरी का सोंग्वार है समाप्त होगा 31 दिसंबर को तो उसको होगा मंगलवार तो जिस दिन से प्रारम हो रहा है उसके अगले दिन स्माप्त हो रहा है सोंवार से प्रारम हो रहा है मंगलवार को स्माप्त हो रहा है तो सोंवार और मंगलवार ये जो दो दिन है एक और दो जन्वरी के जो वार होंगे वो तो पूरे वर्ष के अंदर 53 बार आएंगे और बाकी के जो पांच वार जो बच गए वो यहाँ पर 22 बार आएंगे यह मैने वर्षों की बात की वर्ष से नीचे ओर चलेंगे तो महिनों की बात करूँगा और महिनों के अंदर भी उनके दिनों की बात करेंगे यसी महईने में 28-3 मा फरवरी होगा वर्ष साधारण होगा 29-3 का भी महईना होता है महिना वही फरवरी होगा लेकिन वर्ष लीप वर्ष होगा 30-3 की बात करूँगा तो पूरे वर्ष के अंदर 4 महईने हैं जो 30-3 के उते हैं वो माँ होंगे अप्रेल, जून, सितंबर और नौंबर. फिर बात करूँगा मैं 31 तीनों की, तो 31 तीनों वाड़े पूरे वर्स के अंदर कितने माईने हैं? साथ माईने हैं. साथ माईने कौन-कौन से हैं? जन्वरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर. ये साथ माईने हैं, जिनमें 31 हैं, चार माईने हैं, जिनमें 33 हैं. बाकि ये जो एक माँ होगा, वो या तो 28 का होगा, या 29 का होगा. 28 का होगा, वर्ष साधारन होगा, 39 का होगा, वर्ष लीप वर्ष होगा, सबसे पहले में बात करता हूँ 28 दिन की, 28 में मैंने 7 से भाग दिया, 7 चोग 28 कुछ भी नहीं बचा, मात्र जीरो दिन, तो यदि कोई माहे फर्वरी है, 28 दिन का है, इसका अतर मात्र जीरो दिन का होगा, जीरो दिन का मतलब ये माहे जिस दिन से प्रारण होगा, उसके एक दिन पहले समाथ होगा, माइनस एक, एक दिन पहले समाथ होगा, मैंने का एक फरवरी का सुमवार है तो यहाँ पर इस मा में 28 फरवरी को रईवार होगा जिस दिन से प्रारब होगा उसके एक दिन पहले समप्थ होगा तो यहाँ पर क्या हुआ? साथ चोक 28 सारे के सारे वार कितनी बार आएंगे वहीने में? चार चार बार आएंगे, four times यहाँ पर सारे के सारे जो सातों ओर जो हैं वो पूरे मा में चार चार बार आएंगे इसी परकार 39 दिन की बात करूंगा मा फरवरी होगा, वरस लिप वरस होगा वए वरस होगा जिसमें चार का पूरा भाग चला जए या वह सताब्दी होगी, जिसमें 400 का पूरा-पूरा भाग चला जाए 29 में मैंने 7 से बाग दिया, 7 चोक 28, कितना दिन बच गया? एक दिन, तो यदि कोई मा है, 29 दिन का है, तो आप कहेंगे मात्र एक दिन का है और एक दिन का मतलब, जिस दिन से प्रारम होगा, उसी दिन समाप्त होगा, same day close For example, एक फरवरी सोमवार है, तो यहाँ पर 29 फरवरी का भी सोमवार होगा तो सोमवार से प्रारम हो रहा है, सोमवार को समाप्त हो रहा है, 7 चोक 28, मतलब 29 जो दिन है 29 वाध दिन कया है, 100 वार और 100 वार सी प्रावर, तो ये जो 100 वार है, एक फ्रवरिका वार है, ये तो पूरे महिने के अंदर 5 वार आएगा, और 6 जो 6 दिन जो हैं, वो कितने वार आएंगे, 22 वार आएंगे, अब मैं बात करता हूं, 30 दिन की, पूरे वर्स के अंदर, मात्रे चार माईनों की जो कि कितने दिन के होंगे साथ चोक ठाइस कितने दिन बच गए दो दिन तो यदि कोई महिना तीस दिन का है तो मात्र दो दिन का होगा दो दिन का मतलब ये माहे जिस दिन से प्रारब होगा उसके एक दिन बाद समाप्थ होगा एक दिन बात समाप्त होगा जैसे मैंने का एक नौंबर का सोंवार है एक नौंबर का सोंवार है तो तीस नौंबर का क्या होगा मंगलवार होगा जिस दिन से प्रारब उसके अगले दिन समाप्त होगा जिस दिन से प्रारब उसके अगले दिन समाप्त होगा जिस दिन से प्र ये तो माहा के अंदर पांच बार आएंगे और बाक्की के जो वार है यहाँ पर इस माहा के अंदर चेर चेर बार आएंगे इसी करम के अंदर आगे बात करता हूं मैं 31 तीन की मैंने बताए 31 तीन पूरे वर्ष में कितने माह होंगे 7 माह है सात महा कौन से होंगे जन्वरी मार्च मै जुलाई अगस्ट अक्टूबर वे दिसमबर ये जो सात महा है 31 में मैं 7 से भाग दिया 7 perfect 28 ये सात महा किते दिन के है मात्रे मात्र तीन दिन के हैं ये तीन दिन का मतलब ये महाज जिस दिन से प्रारम होंगे उसके दो दिन बाद समाफ्थ होंगे मैंने कहा एक जन्वरी का सोमवार है तो 31 जन्वरी का क्या होगा जन्वरी 31 का तीन दिन का होगा जिस दिन से प्रारम होगा दो दिन बाद समाफ्थ होगा सो मारशे प्रारव उरह नहılar है तो मंगल, बुद, बुद्वार को समाप्द होगा वो सो मारशी स्ठार्ट होगर करके बुद्वार को समाप्द हो रहा है इसका मतलब सो मंगल और बुद यह जो तीन दिन हैं फिर्ष्ट ट्री डेस एक दो और तीन तारिक के ये तो पूरे माहा के अंदर पांच बार आएंगे और बाक्की के वार यहां पर कितनी बार आएंगे चार चार बार आएंगे ये मैंने बात की, इनके महीनों की बात की मैंने पूरे वर्ष की बात कर ली सारे महीनों की बात कर ली एक साधरन वर्ष की, Moon Stable, First, सारे महीने लेकर के चलता हूँ है, जन्वरी, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November and December. अब देखें याप पर जन्वरी भी कितने दिन होते हैं? 31 दिन. मैंने आपको क्या बताया? 31 की बजाए कितने दिन का होगा? ये महें 3 दिन का होगा. जो माह 31 का है, वहाँ पर 3 दिन लिखूँगा मैं, जो 30 का होगा उसके लिए 2 दिन, 28 का है तो 0 दिन, और 29 का है तो 1 दिन. तो 3 दिन, March, February है वर साधारन है तो 0 दिन का. मार्च में 3 दिन, April 2, 3, 2, 3, 3, ये 2 महीने continue हैं, जो 3-3 दिन के होंगे, 2, 3, 2, 3. अब देखे, पूरे 12 महीने के सारे की सारे दिन मैंने जो इनके जो लिख दिये हैं, अब इनमें 3-3 महीनों के मैं पेर बनाता हूँ. मैंने का, सुरुवात के 3 महा है, यदि वर साधारन हो, तो 3 और 3 कितने होगे? 6 दिन. तो सुरुवात के 3 महीनों में 6 दिन. उससे अगले 3 महीने, April, May, June, 2, 3, 5, 5, 5, 2, 7, 7 में 7 का बाग दोगे, क्या बचेगा? कुछ नहीं. इसका मतलिब मात्रज 0 दिन. जुलाई अगर सितंबर की बात करता हूँ, 3, 3, 6, 6 और 2, 8, 8 में 7 का बाग देगे, कितना बचेगा? एक. 3, 2, 5, 5, 5, 5, 3, 8, 8 मोले तो एक तीन. यह मैंने 3-3 महनों के पेर लिये हैं. यह जब अब भी कोई तारिक दे रखी होगी, सन दे रखी होगी और उसका अपन वार ग्यात करेंगे, तब यह भूत काम में आएंगे, सारे किसारे यह. अब देखें, मैं सुरुआत के 6 महनों की बात करता हूँ. शुरुआत के 6 महने देखें आप, जन्वरी से लेकर के जून तक, तो 6 और 0 कितना दिन हो गया? 6 दिन. आप से कोई पुछे कि जन्वरी से जून तक के कितने दिन होंगे? यदि वर साधारन हो, तो मत्र 6 दिन. और अंतिम 6 महने, जुलाई से लेकर के दिसंबर तक, एक और एक, दो दिन. इसी परकार, पर्थम 9 महा की बात करता हूँ मैं, तो जन्वरी से लेकर के सितंबर तकी बात करता हूँ, तो 6 और 1 कितना हो गया आपके आसमे? 7. 7 का मतलब 0 दिन. तो शुरुआत के 9 महनों के 0 द 2 दिन. इसी करम के अंदर पूरे वर्ष की बात करता हूँ मैं, तो 6 और 2, 8 का, 8, 8 का मतलब कितना दिन हो गया? 1 दिन. यही मैंने स्टार्टिक में बताया था, यदि वर्ष साधारन है, 365 दिन, 365 का मतलब 1 दिन. यह आ गया 1 दिन. एक दिन का मतलब, यह जिस दिन से होगा यह वर्ष से, तो 31 दिन समर को भी 100 वार होगा. जिस दिन से प्रारम उसी दिन समाफ्थ होगा यह. तो यहाँ पर जिस दिन से प्रारम हो रहा है, बतलब 1 जनुरी का जो वार है, वो वर्ष में कितनी वार आएगा? 53 वार. और बाकी के वार यहाँ पर कितनी वार आए हूं और मून्स्टेबल सेकिंड की बात करता हूं तो कहां चेंज आएगा के ओल फर्वरी महां में चेंज आएगा जहां पर फर्वरी साधान वर्स में 28 दिन का था मतलब 0 दिन का था वही परी फर्वरी 29 29 का अतलब कितना दिन का होगा एक तो शुरुवात के तीन महीनों में कितना दिन हो जाएगे तीन और एक ची चार और तीन शाथ साथ का कितना दिन ओ गया जिरो दिन तो यदि वर्स लीफ वर्स है तो सुरुवात के 3 महीने में जिरो दिन हूँगे आगे कोई चेंजमेट नी होगा आगे बिल्कूल सेम होगा तो अपरेल मई जूर में कितना दिन जीरो दिन तो इसी परकार से पर्थम 6 मां में कितने दिन होगे जीरो और जीरो जीरो दिन तो यदि वर्स लीप वर्स है तो पर्थम 6 मां के जीरो दिन होगे और अंतिम 6 मां में कितने दिन होगे दो दिन मैं बात करूँ पर्थम 9 महीनों की 9 महीने कहा से कहा तक जन्वरी से लेकर के सितंबर तक तो जीरो और एक कितना दिन होगा एक दिन अंटिम नो मा है अंटिम नो मा होंगे अप्रेल से लेकर के दिसंबर तक कितना होगा जीरो और दो कितना दिन हो गया दो दिन और पूरे वर्स की बात करूँ मैं जन्वर से लेकर के दिसमर्स तक की बात करूँ Leapho착 में तो 0 और 2 कितना दिन हुआ आपकी बास में दो दिन हुआ इस दो दिन का बतलब मैंने क्या बताया कि ये एक दिन बाद समाप्त होगा जिस दिन से प्रारब होगा उसके अगले दिन समाप्त होगा एक जनवरी का सोंवार है तो यहाँ पर 31 दिसमर का क्या होगा मंगलवार होगा इसका बतलब क्या होगा यहाँ पर सोंवार से प्रारब हो रहा है मंगलवार को समाफ्थ हो रहा है यह तो यहाँ पर सोंवार और मंगलवार या एक और दो जनुरी के वार हैं वो तो पूरे वर्ष में 53 बार आएंगे और बाकी के जो वार है वो कितनी बार आएंगे बाउन बाउन बार आएंगे इसी करम के अंदर देखें आप आज के छे दिन बाद सबसे पहले आज का दिन क्या है फिर आप छे दिन आगे केल्कुलेट करोगे इसकी वजाए आप अगले को जवाब दे आज के छे दिन बाद वही वार होगा जो आज के एक दिन पहले था तो अगला के आज के छे दिन पहले क्या था छो आज के एक दिन बाद आएगा तो पांच दिन पहले क्या होगा वही होगा जो तीन दिन बाद होगा मेरा कहने कातात प्रिए 6 और एक 7, 1, 6, 5, 7, 2, 5, 7, 4, 3, 7, 3, 7, 2, 2, 5, 7, 4, 7, 3, 4, 7, 2 और पहले की दिनों का योग कितना होगा साथ वोले तो 0 होगा दोस्टों से समंदित त्होरी पूरी कमप्लीट हो चुकी है इस समंदित जो भी मैं होंगे जिस इस परकार के सभी परतियोंगी प्रिक्षाओं पुछे जाते हैं उनके कई सारे एक्जाम्पल्स मैं लेता हूँ और उन्हें एक्जाम्पल्स को लेने से पहले आपने यदि इस चैनल को सैनिक जोंजनों को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप आवश्य कर ले और बेल आइकोन को भी आप ओन कर ले ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ वो आप तक रूँ सके